आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है the moment of inertia of four bodies having the same mass and the radius is reported as. तो हमारे पास चार बॉडीज दी गई हैं जिनके मासेस मान लेते हैं m और radius जिनकी है r। फर्स्ट दिया गया है moment of inertia of thin circular ring about its diameter. So एक हमारे पास circular ring है और उसके diameter के अलोंग हमें moment of inertia बताना है। सो ये आई वन हो गया। सो आई वन इसके diameter के अबाउट जो होता है होता है M R square by two. इसको हम लोग लिख सकते हैं zero point five M R square. I two हमारा क्या है, moment of inertia of circular disc है about an axis perpendicular to the disc and going through the centre. तो एक हमको डिस्क दे रखी है, तो डिस्क बेसिकली ऐसे होती है, मतलब रिंग में अगर हम लोगों का एरिया कंसिडर किया जाए तो वो उसको हम लोग बोलते हैं डिस्क। सो इसके perpendicular, डिस्क के perpendicular हमें moment of inertia I two दे रखा है। सो और इसकी वैल्यू क्या होती है, ये सेम होती है M R square by two, यानी कि zero point five M R square. Third वाला में दिया गया है moment of inertia of solid cylinder about an axis, about its axis. तो देखो सिलेंडर जो है वो सॉलिड दिया गया है, यहाँ पर इनके मास और radius सब केसेस में सेम दी गई हैं। तो इसका भी मास m है, उसका radius जो है वो r है। तो यहाँ से इसके एक्सिस के अबाउट अगर हम लोग moment of inertia निकालें आई थ्री, इससे इसको डिनोट किया गया है, तो ये इसका वैल्यू होता है M R square by two. तो सेम ही होता है क्योंकि इसको हम लोग फ्लैट करके कंप्रेस करके एक डिस्क की तरह कंसिडर कर सकते हैं। तो इसका moment of inertia हो जाएगा zero point five M R square. Fourth वाला दिया गया है moment of inertia of solid sphere about its diameter. तो देखो solid sphere दिया गया है और diameter के अलोंग हमें moment of inertia निकालना है, इसको बोला गया आई फोर, और इसका मास m है और इसकी radius जो है वो r है। तो देखो इसकी वैल्यू होती है हमारी two point two by five M R square. तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा zero point four M R square. अब ऑप्शंस चेक करें अगर, तो I two plus I three is less than I two plus I four. So देखो अब कैलकुलेशन करेंगे तो ये क्या लिखा हुआ है आई टू और ये आई टू और आई टू दोनों साइड पर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाता है। I three is less than I four. यहाँ पर अब आई थ्री क्या है, ये जीरो पॉइंट फाइव है, आई फोर क्या है, जीरो पॉइंट फोर है। तो आई थ्री इसने बोला है कि लेस है, बट यहाँ पर क्या दिख रहा है, जीरो पॉइंट फाइव ज़्यादा है जीरो पॉइंट फोर से। ऑप्शन वन गलत। ऑप्शन टू बोलता है I one plus I two अगर सम करोगे इक्वल होगा I three plus five by four I four. तो देखते हैं कैलकुलेशन करके, तो आई वन और आई टू को अगर आप जोड़ेंगे तो देखो आई वन हमारा ये पॉइंट फाइव है, आई टू पॉइंट फाइव है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो एम आर स्क्वायर इधर आ जाएगा, एम आर स्क्वायर। और आई थ्री और five by two I four को जोड़ेंगे तो देखो आई थ्री हमारा ये है और आई फोर हमारा ये है, इसका अगर हम फाइव बाई टू करेंगे तो five by two into zero point four M R square, तो ये हो जाएगा तुम्हारा ज़ीरो पॉइंट टू, तो ये हो जाएगा एम आर स्क्वायर सिंपल सा। तो इधर कितना हमारे पास हो जाएगा, ये वैल्यू कितने इक्वल हो जाएगी, ये हो जाएगी one point five M R square. और इसने क्या बोला गया है कि इसने क्या बोला हुआ है, इक्वल है, तो ऑप्शन टू भी गलत हो जाता है। ऑप्शन थ्री बोलता है आई वन इक्वल है आई टू के इक्वल है, आई थ्री इक्वल है ग्रेटर देन आई फोर है, तो ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। I one I two I three जो है वो पॉइंट फाइव है, आई फोर जो है वो थोड़ा सा इससे पॉइंट फाइव से कम है, पॉइंट फोर है, यानी कि I I I one I two I three क्या हो गए, ग्रेटर होंगे, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन फोर क्या बोलता है, I one I two I three equal है, तो ये करेक्ट है, बट लेस देन बोला है तो लेस देन तो नहीं है, ग्रेटर ही देन है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो ऑप्शन हमारा थ्री फाइनल हो गया। Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।